पिछले सप्ताह कनाडा के सबसे प्रमुख कृषि उत्पादक राज्य सस्कैचवान की राजधानी सस्काटून में क्रॉप प्रोडक्शन शो का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न फसलों के उत्पादन के परिदृश्य पर विचार किया गया। इसमें kabuli chana का प्रसंग भी शामिल था। पश्चिमी कनाडा के प्रेरी संभाग में उत्पादित होने वाले इस दलहन के प्रति उत्पादकों में कोई विशेष उत्साह नहीं देखा गया। इसका कारण यह है कि वहां kabuli chana का दाम नंबर दो क्वालिटी के लिए महज इक्यावन से बावन सेंट प्रति पौंड पर स्थिर बना हुआ है, जबकि मोटी हरी मसूर का भाव उछलकर चौहत्तर से पचहत्तर सेंट प्रति पौंड के शीर्ष स्तर पर पहुंच गया है। अप्रैल से मई में इसकी बिजाई शुरू होने वाली है, मगर किसानों में इसकी खेती के प्रति कोई खास उत्साह नहीं देखा जा रहा है। खरीदार kabuli chana की सीमित खरीद कर रहे हैं और बुकिंग से पूर्व क्वालिटी की अच्छी तरह जांच पड़ताल करते करते हैं। मोटे दाने वाले माल की खरीद में कुछ दिलचस्पी देखी जा रही है, जबकि कुल मिलाकर मांग में ठहराव आ गया है। अगली नई फसल का अग्रिम अनुबंध मूल्य 45 सेंट प्रति पौंड के आसपास बताया जा रहा है। समझा जाता है कि चालू वर्ष के दौरान कनाडा में kabuli chana के बिजाई क्षेत्र में ज्यादा बदलाव नहीं आएगा, क्योंकि उत्पादकों के लिए इसका दाम आकर्षक नहीं रहा है। वैसे भी वहां काफी सीमित क्षेत्रफल में इसकी खेती होती है और उत्पादन भी कम होता है। फीड एवं सैंपल ग्रेड के kabuli chana का दाम 36 सेंट प्रति पौंड पर स्थिर बना हुआ था। भारत में अगले महीने से चना की अगैती बिजाई वाली फसल की छिटपुट आवक शुरू होने वाली है, जबकि मार्च से इसकी रफ्तार बढ़ जाएगी। हालांकि कुल मिलाकर चना के बिजाई क्षेत्र में सात से आठ लाख हेक्टेयर की गिरावट आने से सकल उत्पादन कुछ घट सकता है, मगर kabuli chana के बारे में स्थिति अभी पूरी तरह स्पष्ट नहीं हो पाई है। कृषि मंत्रालय भी देसी चना और kabuli chana के क्षेत्रफल का आंकड़ा अलग अलग जारी नहीं करता है, लेकिन ऊंचे बाजार भाव के कारण किसानों द्वारा इस बार kabuli chana की खेती में अच्छी दिलचस्पी दिखाने के संकेत मिले हैं। फिलहाल माना यह जा रहा है कि कीमतों में स्थिरता बनी रह सकती है। kabuli chana में फिलहाल गिरावट की उम्मीद नहीं है। Bureau report, Market Times TV.